धेरदून के ISVT में नावालिक बालिका के साथ हुए दुशकर मामले में पुलिस ने पाँचो अभियुक्तों को गिरिफ्तार कर लिया है गिरिफ्तार अभियुक्तों में धरमेंद्र कुमार, देवेंद्र, रवी कुमार, राजपाल और राजेश कुमार शामिल है गटना में प्रयुक्त उतराखंट परिवान निगम की वस संख्या UK07PA5299 को भी पुलिस ने अपने कबजे में लिया है फोरेंसिक टीम दोरा बसकी जाच की गई है और महत्वपून साक्ष एककत्र किये गए है पूस्ताच के दौरान अभियुक्त देवेंदर ने बताया कि उसे पीडित बालिका दिल्ली के कच्मीरी गेट स्टेशन पर मिली थी बालिका पंजाब जाने वाली बस के बारे में जानकारी ले रही थी देवेंदर ने उसे धेरदून चलने और वहाँ से पाफटा होते हुए पंजाब भेशने का जहांसा देकर धेरदून लाया देरदून पहुचने के बाद जब रात में बस से सभी सवारियां उतर गई तो देवेंदर और बस राइवर धरमेंदर ने मिलकर बालिका के साथ दुशकर्म किया इसके बाद अन्नि बस चालो को राजपाल राणा और रवी कुमार ने भी बालिका के साथ दोशकर्म किया अन्त में बस कंड़क्टर देविंद्र ने कैश काउंटर पर पैसा जबा कराने के दोरान इस घटना की जानकारी कैशियर राजेश सोनकर को दी जिसने भी बालिका के साथ दोशकर्म किया पुलिस ने सभी अभियुक्तों को गरिफतार कर लिया है और मामले की जात चारी है प्राइमरी रिपोर्ट होती है उन्होंने उसको अंकित किया और इसके बाद जो सब्सक्राइब करें और कुछ मांसे रूप से परशान लग रही है तो इसके उपरान जब वहां पर साड़े पीन बजे के बाद प्रक्रिया करके वह सीड़ी के सामने अगले दिन वो ले जाते हैं उस दिन भी कांसलिंग के दौरान उसने अपने आपको कहीं को अपने साथ इसको घटना के बारे में नहीं कोई अपने बच्चों को लाते हैं तो नॉर्मल एक मेडिकल मौहां पर किरा जाता और इसके बाद घर का नाम पता कभी मुरादवाद गभी दिल्ली जाना और पट्याला जाना कभी अपने माबाब को कुरोना के दोरान उनकी देथ हो जाना और इस तरह अपने भाई और जो घर में परिवार के लोग है उसका पास कुछ नाम पता नहीं था नहीं उसके पास कोई था नहीं कोई अधार काड़ या कोई आईन्टी थी जिससे की उसकी पैचान होता है तो इ तो इसके बात को चाहें कि एक ठाइसी नहीं है और इस तरह से गटना प्रकाश वारे कि इसके साथ कोई घटना जिसी हुई होगी और तो इस पर करिदेध bono कि इसके बाद हमने प्रतकान जैसी चीज प्राफ थूई एक टीम का गठन महिला अपधिगा रही हो सभी के साथ तो नहीं बना दिया थे इसमें कि वह जाए मौके पर तोकि गठना स्थल भी पहुँ जादा पस नहीं लेकिन आइस बीटी से चुका वह मिली थी वहां से इसलि तब जब वो सस्पेक्ट को जब हमारी महिला सस्पेक्टर द्वारा विस्तार लड़की से पूछा गया उसके द्वारा ऐसा बताएगा कि प्रांश लोग के साथ अलग अलग समय में उसके साथ गलत वह काम किया है इसके आधार पर जो आदमी सस्पेक्ट भूम रहा था उस उसकी शिनाख हुई कि वह भगवानपूर एक ड्राइबर है कि बस का ड्राइबर है और यह भगवानपूर में भूलूप से रहने वाला और आज अपास पर है उसकी ड्यूटी आफ है और वो अपने घर गया होगा है इसके आधार को पुलिस टीम हमारी जो सस्पेक्ट था उसकी तलाश में निकल गी साथ ही साथ हम घदमा दर्च करके मेडिकल की जो कारवाई होती है उसको प्रारम कर देगी रात्री में और इस तरह से जब पहले सस्पेक्ट को पकड़ा गया तो उससे कुस्ताश में कि दूसरे का नाम तीसरे का नाम उसके पांश लोग इसमें सरकारी कर अभी चाथ हैं उसके इनमलते हैं जो जहां पर पैसा जमा करके मिली कि दिल्ली और इसके बीच में बस चलती है दिली और कश्मीरी गेट पर ही लड़की वहां पर मिली ती इसके बाद उनके साथ यहां पर आ गई ती और इसके बाद इसके साथ है घटना करूंगा तो अभी तक जितनी चीज़े आई हैं अभी तक इतने कम सब्सक्राइब पांचों लोग सब्सक्राइब कर लिए गया है बाकी जो हमारी तीम उसको भी रात्री में बुला कर हमने बस के जो भी सेंपल वगरा अब करा लिए गया है